तो आज हम आपको करा रहे हैं relation between current and drift velocity. तो एक कंडक्टर है, इस कंडक्टर में हमारे पास जो इलेक्ट्रॉन है वो V D driftvelocity की वजह से इधर की तरफ मूव कर रहा है और इसकी जो लेंथ है वो है एल। तो अगर मैं टाइम निकालूं कि इलेक्ट्रॉन कितने टाइम में नेगेटिव एंड से पॉजिटिव एंड पर जाएगा, तो टाइम की फॉर्मूला क्या हो जाएगा बच्चों? डिस्टेंस अपॉन वेलोसिटी, है ना, डिस्टेंस अपॉन वेलोसिटी। और वेलोसिटी कौन सी है? driftvelocity है। तो t is equal to यहाँ से क्या हो जाएगा बच्चों? L upon V D, ठीक है। तो इसका मैं यूज़ करूँगा, इसको मैं यहाँ पर इक्वेशन नंबर वन नेम दे रहा हूँ। मैं लेट कर लेता हूँ, let small n be the number density, number density of electrons in the conductor, in the conductor. तो नंबर डेंसिटी का मतलब क्या होता है बच्चों? Number of electrons per unit volume, ठीक है। तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स मैंने कैपिटल एन लेट कर लिए, वॉल्यूम क्या हो जाएगा अगर इसका एरिया मैं ए मान लेता हूँ, लेंथ कितनी है इसकी एल है, तो वॉल्यूम क्या हो जाएगा ए इंटू एल। तो यहाँ से अगर मैं नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन निकालूं तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स क्या हो जाएंगे, इसकी और इसकी क्रॉस मल्टीप्लिकेशन से small N A into L हमारे पास निकल कर आ जाएगा, ठीक है। तो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स मेरे पास ये निकल कर आ गए। अब जो एक इलेक्ट्रॉन है उस पर चार्ज कितना है ई, तो टोटल चार्ज कितना हो जाएगा बच्चों, टोटल चार्ज, क्योंकि उसमें नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने हैं, एन ए एल है, एक पर कितना है एन है, ठीक है, ई है, तो इतने पर कितना हो जाएगा मल्टीप्लाई बाई ई। तो ये टोटल चार्ज क्यू की वैल्यू मेरे पास निकल कर आ गई, जिसको मैं आगे यूज करूंगा, ठीक है। टाइम ये आ गया। तो अगर मैं यहाँ से करंट निकालूं तो करंट निकालने का फॉर्मूला क्या होगा बच्चों, I is equal to charge upon time. तो चार्ज है मेरे पास ऊपर से, यहाँ से वैल्यू पुट कर लेते हैं एन ए एल ई, और टाइम कितना है बच्चों, यहाँ से पुट कर लेते हैं एल बाई वी डी। तो इससे कट गया, तो यहाँ से करंट किसके इक्वल हो गया, एन ए ई, और ये वी डी ऊपर चला जाएगा, तो एन ए ई वी डी। तो ये हमारे पास रिलेशन निकल के आ गया करंट वर्सेस driftvelocity का। Thank you so much.